हेलो श्र् enormously हमने पिछनी क्लास मने समंद के बारे में अध्यन करेंगे आज हम फलन के बारे में अध्यन करेंगे फलन क्या है? एक समुच्चा A से समुच्चा B में एक संबंद एप एक फलन कहलाता है यदि समुच्चा A के पृतियक अवयब के संगत समुच्चा B में एक और केवल एक पृतियम होता है यहां चेतर में दो समुख्य दिखाई हैं A और B A का A का अभियब A समुख्य B के दो अभियब X और Y से संबंदे दिखाया है यहां पर दो एक में हैं AX और AY तो इसमें प्रत्म खटक A जो है एक सा है आता ऐसे संबंध्ध फलन ही होते जिसमें दो योग में के प्रतम घटक समान हो किसी फलंग का प्रांथ, सह प्रांथ एवं परिसर क्या है एक यहां फलंग दिखाया है एप A से B के बीच में तो A जो है प्रांथ या डोमेन कहलाएगा B जो है सह प्रांथ या को डोमेन कहलाएगा ये के सभी अवयबों के प्रतिवयम B में belong करते हैं और ऐसे सभी प्रतिवयमों का समुच्चा है B का उसमुच्चा होता है और एप का परिशर भी कहलाता है अब हम आन्टू और इंटू मैपें में अंतर समझेंगे फलन एप X से Y में है ये आन्टू कहलाएगा यादि Y का प्रतिवयम X के किसी ना किसी अवयब का प्रतिवयम होता है तो ऐसे फलन आन्टू होते हैं पहले चत्र में देखो Y में दो अवयब देख रहे हैं A और B कोई भी ऐसा अथरिक अवयब नहीं है जो X से संब्दन नहीं है अथा जो अन्टू मेप हैंगे दूसरे चत्र में देखते हैं Y में तीन अवयब दिख रहे हैं A, B, C C जो है X के किसी अवयब से मेप नहीं है अथा यह अन्टू फंक्शन नहीं है इंटू फंक्शन है अब हम एक-एक फंक्शन के माँ समझेंगे यहां एक फलन दिया है एकसे सिभाय में यह एक-एक यह बन-बन कहला हैगा यदि X के सभी अवयबों के प्रतिव्यम भी भिन्ने भिन्ने हूँ अथा इसका मलब होता है यह चत्र में देखो कि X के सभी जो भिन्ने अवयबों है उनकी इमेज़ेस भी सब भिन्ने भिन्ने है एकसी नहीं है अथा इस एक-एक फलन है इस दूसरे चत्र में देखो कि X के दो अवयबों चार और ग्यारा उनकी इमेज जो है 5 है भिन्नन ना होके एक ही है आता है जिए एक एक ना हो करके बहु एक फलन होगा अब इस चत्र को देखो इसमें एक एक और बहु एक में अंतर दिखा है एक एक में देखो एक के तीन अभयव बी के तीन अलग अभयव से संबन देते हैं और दूसरे चत्र में देखेंगे, एक के तीन अवयब, एक, दो, तीन, बी के एक ही अवयब से सम्भाद देते हैं, इसलिए जिए एक नहीं हो कर गी, बहु एक है, इसमें तीन चत्र दिखाए हैं, पहले में हम देखते हैं, कि दो का सम्भन रिण दो और दो से है, यानि जो योग में होगे, दो रिण 2 और दो, दो इसमें परतम खटक सम्भाद हैं, इसलिए जब फलन नहीं हैं, दूसरे में हम देखते हैं, कि X के 2 अवयब, 2 और रिण 2, Y के एक ही अवयब 8 से सम्भन देते हैं, तो इसलिए बन-बन मैप नहीं है, लेकिन फंक्शन है, तीसरे चत जाएगे फ़लन 1-1 है या आच्छा दक है तो एक-एक के लिए क्या condition हैगी यदि fx वारावर f-y लेके चलें और हम दर्सादें कि x वारावर 2 बाए तो यह फ़लन 1-1 होगा आच्छा दक के लिए हम क्या लेके चलेंगे यदि हम y ओ डोमेन का एक अभ्याब लेके चलें और ह दर्साद हैं कि domain में भी एक अभ्याब है जो कि उसका प्रितिवियम है अता यह है आच्छा देख होगा अब हम एक उधान लेके चलते हैं f x और आबर 2x f जो define किया गया है वो n से n के भी जो define किया गया है n किया है एक natural number है तो हम वो एक एक की condition लेके चलेंगे fx1 बराबर fx2 fx1 के इसके बराबर 2x1 के fx2 होता है 2x2 के और 2 cancel हो गया है तो x1 बराबर x2 आता यह फ़लन एक एक है यह फ़लन आच्छा दक इसलिए नहीं होगा कि natural number में एक होता है और एक जो है domain के किसी भी अबयब से संभाव नहीं है यह fx2 x2 बराबर बंद संभाव नहीं है आता है आच्छा तक नहीं है और यह बच्चों के लिए अपने home work के दिया है इसको बच्चे ध्यान से देखेंगे और जो हमने नियम बताएं उसके आधारपा इनको हल करने का प्यास करेंगे